टमाटर के दाम सुनकर लोगों को पसीना निकलने के साथ उनके चेहरे लाल हो जा रहे हैं वरनसी में 120 रुपे किलो से लेकर 180 रुपे किलो तक टमाटर विक रहा हैं ऐसे में एक सबजी दुकंदार ने टमाटर की सुरच्छा के लिए बाउंसर लगा कर सबजी बेचना शुरू किया है दुकंदार का कहना है कि टमाटर इतना महगा है कि लोग दाम सुनकर ही भड़क जा रहे हैं कई जगों से ऐसी घटना की सूचना मिल रही है कि अगर कोई 10 या 5 रुपे का टमाटर दुकंदार से मांग रहा है तो ना देने पर वा गालिक रोज और मारपीट कर ले रहे हैं ऐसी इस्तिती से बचने के लिए मैंने अपनी दुकान पर बाउंसर लगा कर टमाटर बेचने का काम किया है टमाटर के चोरी और लूट होने के डर से दुकान पर बाउंसर लगाय जाने की खबर सुन लोग अचमभित हैं जहां एक तरप तमाटर की महगाई को लेकर तमाम जगहों पर भिलोध हो रहा है तो वही धर्म नगरी कासी में एक दुकांदार ने अपनी दुकान पर बाउंसर लगा कर तमाटर मेच रहा है। दुकान मालिक का कहना है कि तमाम जगों से सूचना आ रही है कि टमाटर चोरी का और टमाटर को लूट का इन ही कारणों से भारी मात्रा में मेरे पास टमाटर होने के कारण बाउंसर लगाया है। प्रोत कोची और उन्होंने टुईट करते हुए सरकार को आने हाथ हो लिया। और टुटर पर लिखा कि भाजपा टमाटर को जेट प्रस सुरच्छा दे। अखलेस यादो के टुईट करते ही कमेंट का दोर चलपड़ा देखी पूरी रिपोर्ट। करें हैं आप लोगों पता चल रहा होगा टमाटर के लिए मार पीट लूट मारा पीटा जा रहा है कई जगए घटना हुई है। हमने टमाटर मंगाया हुआ था इसलिए यहां पर बाद बीवाद ना हो इसलिए हमने बाउंसर लगा रखे हैं महंगाई तरस्त है मोदी जी की राज में अब इस महंगाई के लिए आप खुसमाई 160 रुपय किलो टमाटर भी करा है कोई 50 ग्राम कोई 100 ग्राम ले रहा है टम यहां पर ना हो अपने भाई परिवार लोग हो इसलिए हम खुद यहां पर खड़े होके बाउंसर लगा के टमाटर के लिए मार फिट ना हो करा रहा है